दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1972 में रिलीज हुई Dharmendra साहब की सभी फिल्मों के बारे में। साल 1972 में Dharmendra साहब ने पांच फिल्में की थी। अभी पांच फिल्में बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी या फिर फ्लॉप रही थी। सभी फिल्मों के Box Office Collection के बारे में, Budget के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में तो सारी जानकारी आपको देने वाला हूं इस वीडियो में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बस आप सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। बात करते हैं पहली फिल्म के बारे में। तो पहली फिल्म है Do chor. ये फिल्म रिलीज हुई थी 18 अगस्त साल 1972 को। फिल्म में हमें नजर आए थे Dharmendra, के एन सिंह, तनुजा और लक्ष्मी छाया। डायरेक्ट किया था इस फिल्म को बी पद्मनाभम ने और Budget था इस फिल्म का तकरीबन 50 लाख रुपए। Box office India life time इस फिल्म ने 82 लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख रुपए की कमाई की थी। और ये कॉमेडी, क्राइम, ड्रामा, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अगली फिल्म के बारे में हम बात करते हैं। फिल्म का नाम है Samadhi. 22 दिसंबर साल 1972 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Aasha parekh, Dharmendra, जया बहादुरी और मदनपुरी इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रकाश मेहरा ने और Budget था इस फिल्म का तकरीबन 80 लाख रुपए। Box office India life time इस फिल्म ने 1 करोड़ 60 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 3 करोड़ 25 लाख रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन, ड्रामा, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अगली फिल्म के बारे में हम बात करते हैं। फिल्म का नाम है Raja jani. ये फिल्म रिलीज हुई थी 3 नवंबर साल 1972 को। Dharmendra, Hema Malini और प्रेमनाथ इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मोहन सहगल ने और Budget था इस फिल्म का तकरीबन 90 लाख रुपए। Box office India life time इस फिल्म ने 2.5 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 5 करोड़ रुपए की कमाई की थी। और ये एक एक्शन, ड्रामा, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अगली फिल्म के बारे में हम बात करते हैं। फिल्म का नाम है Seeta aur geeta. 5 नवंबर साल 1972 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Dharmendra, Hema Malini, संजीव कुमार इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रमेश सिप्पी ने और Budget था इस फिल्म का तकरीबन 1 करोड़ रुपए। Box office India life time इस फिल्म ने 3 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 7.5 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये कॉमेडी, ड्रामा, फैमिली फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी।
चलो दोस्तों, अगली फिल्म के बारे में हम बात करते हैं। फिल्म का नाम है Lalkaar. 2 जून साल 1972 को रिलीज हुई थी ये फिल्म। Dharmendra, राजेंद्र कुमार और माला सिन्हा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था रामानंद सागर ने और Budget था इस फिल्म का तकरीबन 90 लाख रुपए। Box office India life time इस फिल्म ने सिर्फ 1 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में तकरीबन 2 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। तो दोस्तों, ये थी साल 1972 में रिलीज हुई Dharmendra साहब की 5 फिल्में। इन सभी फिल्मों के बारे में बारे में मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.